हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए नमस्कार दोस्तों मैं आपका दोस्त हाजिर हूँ फिर एक महत्वपूर्ण जानकरी के साथ दोस्तों प्रकृति का खजाना अनमोल और असिमित है इसमें अनेक ऐसी वनस्पतिया पाई जाते है जो चमतकारिक गुणों से परी होती है ये चमतकारिक जड़ी बुटिया और पेड़ भोधे हमारे आसपास में ही होते है लेकिन जानकारिक के अबाव के कारण हम इसके गुण और पाईदे से अनजान होते है दोस्तो आज की वीडियो में हम रदेरों को जड़ी खत्म करने वाली और चमतकारिक प्रभावसाली आयर्वितिक जड़ी बुटि के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है अर्जुन दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें बिल आइकन दबाए और ओल नोटिफिकिशन पर क्लिक करें जिससे हमारी हरनी वीडियो की जानकारे आप तक पहुंचती रहे दोस्तो देखा जाए तो संस्कृत में अर्जुन का अर्थ होता है स्वेट, स्वच्छ और सफेद इसकी साल सफेद रंकी होती है इसी कारण इसे अरजुना कहा गया है हिंदी में इसे काहू, अरजान और अंजनी से पहचानते हैं दोस्तो आप इसे किस नाम से जानते हैं ये जरूर बताए दोस्तो ये आउसद्य गुनों से परपुर होता है ये रदय रोगों की रामबान आउसदी है इसके कपडशन चूरन का प्रभाव इंजेक्शन से भी अधिक होता है इसका आसर सारबलिटेट मेडिशन के समान होता है अगर किसी को रदय की धड़कने बढ़ जाती है नाड़िक की गति कमजूर हो जाती है तो ऐसे में कहीं लगने से ही रदय की धड़कने और नाड़िकी गति सुचारों रूप से काम करने लगती है दोस्तो इस दवा का रोजाना सेवन करने से कोई साइड एफेक्ट नहीं होता और रदय सदा स्वस्त रहता है ये जड़ी बुटी एलोपैथिक की सबसे प्रशित दवा डिजिट पर चली जाती है तो इसे साधरन समझने की गलती न करे तूरंत एक गिलाश टमाटर के रस में एक चमच अरजुन की च्छाल का चुर्ण मिला कर पी जाए इस प्रयोग से सिग्रही लाप महिसूस होगा इस प्रयोग को रोजाना करने से रदय स्वस्त बन जाता है अगर अरजुन कई प्रकार की रोगों को उत्तूर करता है इसकी च्छाल को पाने में उबाल कर ठंडा होने के बाद दिन में तीन बार 20-20 मिली की मात्रा में पिने से मुत्रसबंदी सारे समझ्याये मिठती है इसके अलावा इसकी च्छाल और सफेद चंदन दोनों को मिला कर काड और इसका 10-20 मिली की मात्रा में रोजाना पिने से सुक्रप्रमे मिठता है याने सिग्रपतन स्वप्न दोस्टे से समझ्याये मिठती है जिनस्त्रियों को सफेद पानी याने स्वेद प्रदर की समझ्या रहती है ऐसे मिलावों को एक कप गाय के दूध में एक चमच अर्ज करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई चानकार के साथ